नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ethical hacking in Hindi के part 19 के second part में जहां हम सीख रहे हैं शेशन hijacking आईए एक नज़र डालते हैं कि last या previous के वीडियो में हमने क्या देखा दोस्तों previous वीडियो में हमने देखा कि शेशन क्या होता है शेशन hijacking किसे कहते हैं और बाद में हमने यह जाना कि transmission control protocol या TCP IP transmission control protocol and internet protocol किस तरीके से काम करते हैं यानि how computer communicate with one another on a network और यह process तब पूरी होती है जब data packet दो computer यह machine के बीच में transmit transmission करते हैं जिसे हम three-way handshake कहते हैं means this is done by the transmitting a series of data packet between the two machines in a process known as the three-way handshake जितने भी computer network में है उन्हें आपस में connect होने के लिए या communication करने के लिए इस process को पूरा करना होता है आप चाहें तो sin, cynic और acknowledgement की जो process होती है इसे आप sniffing tool के जरीए भी देख सकते हैं जो हमने sniffing के वीडियो में पहले देखा हुआ था और हमने आगे देखा था कि actually session hijacking कितने types क्या होते हैं और यह किस तरीके से work करते हैं इसमें हमने जाना था कि session hijacking को हम दो हिस्सों में divide करते हैं एक्टिव और एक passive एक्टिव क्या होता है पेसिव क्या होता है इस बारे में details लिए थी कि active जो already authentication होता है उसमें involved होता है मतलब जो session पहले से established हो चुका होता है उस session में हम जो attacker होता है वो connect करता है computer से जो already login या जिस profile में already user enter हो चुका होता है और जिसकी cookies hijack करके फिर उस session को active किया जाता है और पेसिव वो होता है जहां पर जो connection इस्टेब्लिश हो चुका होता है उसका जो connection established माफ कीजेगा जो connection established होने के लिए try कर रहा होता है जैसे मान लीजा अगर आप किसी website पर visit कर रहे हैं या किसी से आप कुछ communication कर रहे है और उस समय जब उस details को कर लिया जाता है बीच में से जब इस details को उस session को hijack कर लिया जाता है बीच में से और इस बदो इस यह जो hijack होती है जो session hijack कर लिया जाता है इसकी information होती होना victim के पास होती है और ना सोर्स के पास ना डिश्टिंशन के पास और यहां तक स्पूफिंग वर्सेस हाई जेकिंग हमने देखा तो इस पूफिंग में हमने यह देखा था कि एक वैलिड यूजर जिसका और एक हमने एक एक अग्जामपल भी लिया था कि अगर माइक्रूसफ्ट की तरफ से या किसी कंप्णी की तरफ से आपको मेलाता है कि आप जौब के लिए मिन जॉब के लिए हैं और वह जो मेल है वहापको आपको इस कंपणी ना भीज कर उसकि मे उसी की मेल इडिस पूफ करकर स्पूफिंग के हलाता है और स्पूफिंग तरीका होता है जिसमें एक इस्टेबलिश हो चुके स्पूफिंग की कुकीज को चुरा कर फिर उसे यूस किया जाता है स्पूफिंग और आएंजे हम देखते हैं और समझते हैं कि अड्वांटेज अप्टीकर की यहीं बात पर एक नजाद आल्त है without having to do authenticate it मान लिजे किसी ऐसी mailing site पर या किसी ऐसे social networking site पर जहाँ या किसी site पर जहाँ पर कोई authentication मांगता है username और password अगर अगर किसी user ने already वहाँ इंटर किया हुआ और उसकी cookies store हुई है और उसके station को hijack कर लिया जाता है तो attacker को authentication की आवशकता नहीं होती है वो विदाउट authentication उस site को या उस mailing site का social networking site को या e-commerce site को या e-commerce site को use का सकता है second, once the attacker hijack a session they no longer have to worry about the authenticating to the server as long as the communication session remain active जब तक को cookies वहाँ पर store रहेंगे तब तक एक attacker को authentication की चिंटा नहीं करनी पड़ती हुआ पर्टिकुलर उस cookies को यूज करके बार बार उस session hijacking technique के जरिये बार बार उस site को यूज कर सकता है without authentication and next point है successful session hijack attack also allow the attacker to issue commands to the server on the network, commands use कर सकता है अपने हिजाब से डारेक्टरीज चेक की जा सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़े जो session hijacking में यूज होती है commands के जरिए और आप यहां देख सकते हैं means अगर मान लिजे आप उस session में उस session को यूज करके अगर आप मान लिजे अगर एक attacker session hijacking करता है तो उसमें बहुत सारी commands चला कर जैसे dir command चला कर directories वगरा देख सकता है और और भी बहुत सारी commands यूज कर सकता है जो बहुत हम आगे देखेंगे कि क्या क्या disadvantages हो सकते हैं किसी victim के लिए अगर उसका computer session hijacking का अगर वो particular computer session hijacking का victim बनता है तो next point is session hijacking is also very easy to do especially on older operating systems तो ध्यान रखें इस बात का बार बार यह repeat कि आ जाता है कि अगर किसी भी attack से अपको अपने आपको safe रखना है तो बहतर होगा कि अपने computer में अपने operating system का system का एक तो सबसे पहला नया version यूज करें नीवर वर्जन यूज करें सेकेंड अपडेशन अनने दे अपडेशन बहुत important होता है अपडेशन आपके जो भी OS होता है उस OS को सारी वो coding और वो जो भी security होती हो provide करता है attackers के तूप तो इस बात का ध्यान रखें कि शेशन है कि बड़ेशन है कि बड़ेशन आपलाए हो जाता है ओल्डर operating system पर जैसे मानलीज आप 2000 XP और XP की बात करें इस तरीके के पुराने version sign पर बहुत जादा जल्दी हो जाता है यहां पर एक next point यह दी कि however the session hijack attack does not depend on the specific software or hardware vulnerability but rather a design limitation with the TCP IP protocol that does not guarantee security after the connection is met अभी पहले में मेंशन किया गया था पहले के slide में कि हरे computer click communication करने किया connect होने के सबसे जरूरी जरूरी जो है वह 3-way end check without 3-way end check के दो computer network में आपस में communicate नहीं कर सकते हैं और आप चाहें तो इसको sniffer के जरी एक बार sniffer करके देख सकते हैं तो जब कोई connection established होगा तो उसका जो packet capture किया जाएगा उसमें आपको sin, sinek और यह सब दिखाई देगा तो actually किसी hardware की vulnerability या किसी software की vulnerability की वज़े से नहीं होता TC5 protocol की जो जब भी हम connection established करते हैं उसके वज़े से होता है तो इसको रोपना थोड़ा सा वह हो जाता है बहतर तरीका यह है कि आप नए ने OS यूज करें ताकि जितने OS है नए जो OS है उनमें सारी vulnerabilities को दूर किया गया है आई जानते है advantage of the session hijacking for the attackers आप एक attacker क्या कर सकता है जब अगर वह session hijack को करने में मान लीजे अगर वह सफल हो जाता है या successful रहता है session hijacking के attack में तो क्या क्या कर सकता है आप यहां देख सकता है when a successful attack is achieved the attacker has the ability to read or modify the data आपके data को read कर सकता है even उसे modify भी कर सकता है उसमें changes कर सकता है आपकी confidentiality नहीं रहेगे integrity portions जो है वह नहीं रहेगा और आप यहां देख सकते हैं कि ARP instrument denial of service conditions आप denial of service attack के victim भी बन सकते हैं तो यह सारी जो advantages वे आटेकर को मिल जाते हैं अगर वो एक बार session hijacking में successful हो जाता है अगर आपके computer में next देखते हैं क्या procedural overview क्या होता है session hijacking का मतलब क्या procedure होता है जब एक attacker session hijacking करने की कोशिश करता है किसी computer पर तो step by step उसे किस तरीके से follow करता है उस पर एक नज़र डालते हैं सबसे पहरे locating a target target को locate करता है कि target कहां कून target होगा एक active connection को find करता है कि connection active है या नहीं perform sequence number predictions जब आप connection establish करते हैं तो जो synchronization जो आपका जो key होता है उसे लेते हैं take one of the parties offline एक जब attacker जब hijacking ट्राइक करता तो आपने देखा ही कि एक जो victim में वो offline हो जाएगा take over the session and maintain the connection सारे जो शेशन है उसको cover कर लेता है उसे वो hijack कर लेता और उस connection को properly maintain कर सकता है next video में हम इसे properly सही तरीके से apply करके देखेंगे इसका practical देखेंगे और इनके tools के बारे में जानेंगे और भी कुछ ऐसी बातें जो अभी साइद आपके आपको लग रहा होगा कि आपको और कुछ जानना है वो सारी अब next video में maintain की जाएगी आपको बताई जाएगी even tools के आप practical session के साथ और दोस्तो जीन users जीन users को लगता है कि उन्हें ethical hacking में अपना career बनाना है वो distance learning kit को order कर सकते है distance learning kit actually बाहर से इसाब से design की गई है कि जो बहुत बड़ी fees को maintain नहीं कर सकते हैं और बाहर से अपने घर से रहकर यह सारी चीज़ सीखना चाहते हैं वो लोग अपने इस अपने इस distance learning kit के जरीए सब कुछ अपने घर पर बैठकर सीख सकते हैं distance learning kit में आपको अबगों सारी DVD मिलेंगे जिसमेरो सारे truck सारे नोट से आप ओन नोट ds को उन टूल को यूज कर सकते हैं और उन टूल के जरीए और नोट कीजरीए आप सीख सकते हैं proper पर नूट्स हैं, हार एक foot printing से रिकर प्रिंटेसन टेस्टिंग तक लास्ट चेप्टर तक सारे आपको बुक्स प्रोवाइट की जाएंगे, सारे लैब क्रीशन के लिए जो वर्चुल मशीन वगरा होती हैं, वो प्रोवाइट की जाएगे, सारे ऑपरेटिंग सिस्टम दिये तो दोस्तो आप विजिट करें पर टेक्सेकुरिटी.com पर यहां पर आपको और भी बहुत सारी डिटल्स पता चलेंगी बहुत सारी चीजों के बारे में, और बहुत जल्दी वेबसाइट पर बहुत सारे नोट्स और बहुत सारी बुक्स अगर अप्रोड की जाएंगी ज दोस्तो तब तक देखते रहे हैं और सीखते रहे हैं, Ethical Hacking in Hindi.